नमस्कार दोस्तों आज हम देखेंगे electromagnetic induction को electromagnetic induction यह क्या है भीया तो जैसा आपने थम्नेल मुद्बढा कि भाया हमें electric circuit में हमें current चाहिए बिना किसी के electricity हमें चाहिए बिना किसी battery के हम लोग क्या बिना battery के electricity इन्ट्र में बताता है तुम कैसे बिना बैट्री के क्या प्रडूस कर सकते हो तो वह यह क्लास्ट इंड का टॉपिक है अगर आप उसे कमपके हो तो भी वीडियो देखे लो उसमें को ही जायएगा कि क्यों कि प्रोडैस होता है और क्यों फिस होता है यह आपको समझ में आ जाएगा लेकिन यह टोपिक है आपको इसके बारे पूरी डेटिय लिंग मिलेगी इसके पहले भी कुछ स्कीट समाओ कि दिया है एक कोईल ऐसा एक लोप है उसको अच्छा से करते हैं कि यह हमारे पास कुछ ऐसे लूप है समाझ लो कि किसी से हमने बांड दिया इस लूप को कि से एक Cardboard ऐसा था उसके उपर हैसे हमने Loop को रख दिया है ठीक है और यहां पे एक आपका गलवानोमीटर ठीक है ऐसे है तो कि आपका ऐसा सूईी दिखा रहा है गलवानोमेटर क्या होता है गलवानोमेटर वह डिवाइस होता है इसके मदद से आप Current का Direction पता करते हूं और Current कितने Current का माप पता करते हूं ठीक है, Magnitude. Magnitude और Direction आपको गिल्वनोंब बता देता है तो समझ लोग ये कोई Loop है, Loop मतलब क्या होता है, ये तार हो गया अब इसको मैंने ऐसे लपिटते गया मैं लपिटते गया लपिटते गया और तो यह एक loop फ़म कर दिया तो सपोस्कर ऐसा यह loop था तो इसको loop को मैंने किसी एक double से या फिर किसी काड़ भूर्ट से मैंने बांग दिया है उपर ऐसे loop प्रॉब्लम नहीं अब यहां पर क्या है एक magnet है एक magnet है यह है इसका नौर्थ पुल और यह उसका साउथ पुल्लम नहीं अब जब आप देखोगे जब आप मैगनेट को मैगनेट को पॉल के पास बहुत लूप के पास मैगनेट को जब आप लोग लूप के पास लेके जाओगे क्या मैगनेट को जब आप लूप के पास लेके जाओगे तो आपको देखने में आएगा कि गल्वनोमिटर की जो सुई है वह रिफलेक्ट कर लिए जो गल्वनोमिटर की सुई है वह रिफलेक्ट करे तो यह गलवनोमिटर क्या बताता है current, current की दिशा बताता है और magnitude बताता है, so galvanometer की शुई क्या करें, deflect कर रही है, जब भी आप इस magnet को इस loop के पास ला रहे हो, ठीक है, ऐसे ला रहे हो, ठीक है, जब आप loop magnet को ला रहे हो, तो वो deflect करे, अब magnet को अहीं पे सिर्फ पकड़ कर र लेकिन लाक जैसे मैंने इसको ऐसे ही इस्टिल छोड़ दिया है, galvanometer पर कोई फरक नहीं पड़ेगा, जब मैं इसको पीछे की तरफ लेके जाओ, तब भी galvanometer की सुई जो है, वो deflect करेगी, ठीक है, so इससे आपको क्या पता चल रहा है, इससे आपको पता चल रहा है, कि भा इससे मैंने पार को यहाँ पर connect किया हुए, ताकि मैं current को माप सकूँ, ठीक है, so जब भी मैं जो magnet है, उसको आगे पीछे कर रहा हूं, तो मेरे loop में current पाइदा हो जाला है, current पाइदा हो जाला है, इसका मतलब की magnet को आगे पीछे करने का वज़ए से loop में मेरा current पाइदा और यह अपना B-point से C-point उधर-उधर move करा था, अब इसको किसी एक point पे, हम लोग मैंने को किसी एक point पर रख देते हैं, और जो यह coil है, इसको आगे पीछे, आगे पीछे करते हैं, तब भी आप देख रहे हो, जब भी आप magnet को एक जगा रखे हो, कोईल को आगे पीछे, आ आप कोईल को अगल मूव करोगे, लूप को या फिर कोईल, जो भी काऊ इस चीज़ को, आप इसको जब आगे पीछे मूफ करोगे, और जब आप magnet को आगे पीछे मूफ करोगे, किसी एक को, आगे पीछे जब आप मूफ करोगे, तो आपका current पैदा होगा, अब यह क्यूं होगा करेंट पैदा यहां पर क्यों हुआ तो यहां पर करेंट इसलिए पादा हुआ क्योंकि चेंज इन मैगनेटिक फिल्ड के चेंज की वज़ा से यहां पर जो है करेंट आपका पैदा हुआ ठीक है मैगनेटिक फिल्ड की चेंज के वज़ा से यहां पर करेंट इंड्यू हो जाता है एक experiment आपने बहुत ही पहले बढ़ा होगा कौन सी experiment कि भाईया एक circuit है उसके पास में जब आप compass लेगे जाओगे जिसमें एक circuit से current flow कर जा है और उसके पास जब आप compass लेगे जाओगे तो compass की निदल deflect करती है यह पढ़ा है आपने जो electricity और अपर दुन के वह दूहकि और अपर या और अजय करता है एक quantum charges Ce एँ ऐसके यहां पडिख्हें लागे पीछे होरा है तो और lose इलेट्रिक फिल्ड फिल्ड होड़ा बन रहा था वैसी ही मैनिट के चेंज आ वहां पर बन रहा था यहां Turns इलेक्टिक टेलेए पैमिटिक फील्ड के वज़ए से म्हाला और भाय्या betonWorkigan मैंगनेटिक फिल्ट का चींज कहां से आया मैंगनेटिक फिल्ट टुंटchen एक मैंगनेटिक फिल्ट सबूकर करो तो तो ऐसे चीह वहात ही कम दूरी में वह connection हो रहा है तो जिसके वज Izіл आपका current induced हो रहा है अब जब यह coil को मैंने इसको एक जगह पे रख दिया और को आगे पीछे किया तो कोई magnetic field में जा रहा है फिर वापस आ रहा है फिर वापस आ रहा है जिसके वजह से आपका electricity पैदा हो रहा है लिए यह काम तो बहुत ही मुश्खिल है magnetic field हमेंसा चैंज किससे करते रहोगा यह तो magnet को change करना होगा यह फिर coil को हमेंसा मूव करते रहना होगा किसी का तो motion को ज़रूड है या फिर दोनों के motion चाहिए आप दोनों को भी relative motion जब भी होगा इन दोनों का relative motion जब भी होगा कोईलि का relative motion between सब्सक्राइब कर दो हरे कोईल सिंध् swipe हएंड. आट लिए मैगनेटीक टिक और मैगनेट प्रडीउस करेंट क्या जब भी मैगनेट और कोईलिकल बीच इसको हम लोग लूप के हैं कोईल के हैं जो भी कहें आपका मन्त सो जब भी यह दिलेटिव मोशन होगा तब क्या होगा तब आपका करेंट पैदा होगा इसको हम लोग कहते हैं इंडियूस करेंट इसको कहते हैं इंडियूस करेंट क्यों कहते हैं इसको भी डिसकस करेंगे त phenomenon phenomenon in which current is induced current is induced in a circuit क्या इस circuit में हमने current induced किया current is induced in a circuit due to change in magnetic field तो magnetic field के change की वज़े से अगर आपका current induced हो रहाएं, magnetic field के change के वज़ह से PayPal ह्मूद के यापका current induced हो रहा तो भ בח חई क्या है k्या वाथ है magnetic field के वज़े के जब यह वी होगा तब भी आपका current induced हो जाता है किसके अंडर जो भी सऩड्रेट है उसके अंदर सो यहां पर जब भी relative motion हो रहा है coil का या फिर magnet का तो वह क्या हो रहा है वह आपका magnetic वह आपका क्या करा है magnetic field को change कर जिसके वज़े साथ करेंट अब एक चीज सुनो एक सुनो आपके MCRT में में दोनों साथ में यह साथ लिखी हुई है आप सुनो कि करेंट का करेंट का जो डैक्शन वह फिर dependent है किसके ऊपर तो भाईया इसके ऊपर magnetic field के ऊपर ठीक है magnet को जब पास लाओगे ठीक है मेंगनेट के पास लाने पर उसके जैसा डैक्शन लाएगा दूर ले जाने पर उसके डैक्शन चेंज हो जाएगा ठीक है तो इंक्रीज और डिक्रीज जब भी करोगे magnetic field को क्योंकि दूर जारा तो डिक्रीज हो रहा ना magnetic field और जब इंक्रीज करोगे नजदी कर लाओगे तो वह सेम रहेगा उसका डैक्शन ठीक है और उसके बाद पूल को भी तुम बदल दो तुम पूल बदल दो मानलो इधा साउथ यह नौर्थ पूल था और यह साउथ पूल था इसको मैंने कर दिया साउथ और इसको कर दिया रहेंगा मैंने नौथ तो भी करेंट कर डैक्शन किया होता है बदल सकता है इसको और बहुत ही अच्छे से डिटेल में तुम क्लाश्टिन में अभी के लिए समझ लोगे पूल के फोल में कि बदलंगे जब तुम पूल बदल लोगे तूह करेंट कर डैक्शन बदल कि हम कितने दिनों तक याद रखेंगे इस चीज को हमें कुछ तो रूल पता करना होगा जिससे हमें इस चल सके क्योंकि एक करेंट हमारे इंड्वीष हुआ इसके अंदर क्योंकि यह करेंट तो आटमेटिकली किसी बैटरी साय नहीं है इसको हमने इंड्वीष किया इस मोशन में current कब flow कर यह हमें पता करणा है कौनसे डाक्षण में कब current flow कर यह इसके वज़े से कि यह हो मैंने हो यह और चरहां करbench तुर्शन शच्राइब करले जो हो Cape चरहां बकरणियद करेंट कर्टेंचु थो कुछ भषे उसका फ्रूरा ऐ यह बहुत है तो महाए City करेक्षन इस साइड में तो तुम्हारा एक नॉर्थ पॉल है ठीक है यह तुम्हारा नॉर्थ पॉल है और यह तुम्हारा एक साउथ पॉल क्या है साउथ पॉल कोई टेंसर कोई टेंसर नहीं और यह बीच में है तुम्हारा सर्कृट यह तुम्हारा डाइग्राम जो है भा फीट का डशिण इससाइड नवानो Valley है नॉथपर अधर और सौइड झार नकर फरारें जीजगोर और अगर तरफ udah Your आयँ तो साहर से जाता है वह नौट कर दीडेशन अगर को सबते और हो तुम चिसा का्न नॉच मोशन का तुम आश्व नाथ की का तो लेके जए रहे हो कोईल को ऐसे पखड़ लिया तुमने ऊपर की तरफ लेके जाए हो खीक है लोगे तमकुल को लेके जाए है तो फिर उसकेस में क्या होगा cd कार action, यह ख्रेक्शन फीन का जो इस कम और, तही का lucky तरफ! क्लिक का तो छो क्न दर्च के तरह सब्चान के है, तुन जो stabdड का तरह सब में Antksare दिए, टो यह तो तुम्हारा मोशन है वो तुम नीचे की तरफ तुमने अब उपर की तरफ नहीं घीचा तुमने अब उसको नीचे की तरफ दबाने लगे तुम उसको नीचे की तरफ दबा रहे तो तुम्हारा मोशन है वो तो नीचे की तरफ है तुम्हारा जो करेंट है वो तुम्हारी तर यह वाला जी जो लें यह तुम्हें बताती ये फील्ड के डाइक्शन ऑर यह थो एंटेसरे पता लगा लेंगे अगर्राग तो मोशन पता लगा लोगे अगर्र तुम कुछेसी धी नहीं magnetic induction जिससे कि तुम्हारा बिना battery के current produce होता है क्या से produce होता है क्योंकि change in magnetic field so coil लो मतलब loop बना लो उसमें circuit बान लो ठीक है और फिर उसके पास एक magnet लो और magnet को आगे पीछे आगे पीछे करते जाओ तुम्हारा उसमें current तुम्हें दिख जाएगा कि मैंने एक निडल ले लिया यह क्या है कोई एक जो कील होती है कील है यहां पर मैंने इसमें एक क्या किया है एक टार को मैंने ऊपर बांदिया और यहां पर भी एक टार बांदिया है जिससे current क्या हो रहा है फ्लो हो रहा है यहां पर यहां पर यह क्या है इसके ऊपर मैंने से करेंट की है इसको यहां पर मैंने सेट किया है उसको आपने करो cirrada क्रेंट क्यों हो रहा है करेंट वहि act few रहे हैं तो आपका क्योद्स में किया होगा इस किस्में कि जब आप सुइच को AltUD कि आधि आपने सुटिया नहीं तो अभी करेंट फि苟 करता है जाएगा है यहांप प्लग लग की हमने यहां पे एक छोटा सा देजिए इस कि कैसे काम करता है तो ये सब्लक किया अभी तो मैंने इसमें फ्लोग दाला नहीं का मतलब र easy जैसे ही current flow करेगा यहां पर यह कोईल है जिस से कि मैंने गल्वेंटर को अटैच किया दिफिलेक्ट हो तो इसकी निदिल किया करेगी थो ठीक है को सांत हुजाए जैसे मैंने करेंट कर दिया मान लू मैंने यहाँ पर साक्तुम करता दिया प्लग को मैंने करेंट को आँफ के दिन तो हम तो भी वो थोई से टिफ्लक्ट करेंगे जो उसकी यहाँ уже से डिफ्लक्ट आप ऐसा क्यूं अब है इसा कैस्स यह कैस्सदस अब तो मैंने तुम से क्या पहले बोला था काम पास वाले केस में एक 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 दम से अपने हाइप पर चला नहीं जाएगा तो मैंनो कि 0-5A का करेंट था तक दम से जैसे तुमने स्विच ओन किया वह 5A पर तो नहीं चल जाएगा 0-7 जाएगा फिर 2 जाएगा फिर 3 ऐसे करते करते हैं वह 5 जाएगा सो इस केस में क्या हो रहा है를 उसकी चेंजहोते रहें जैसे लह्यिए जितना मैंटborट होगा टृग जब जब चेंज ऌग उतना अबसक होरा हूं और मेरे ठरशेंज होरा है और मेरे तरफ से बहुत टूरा हो अबना डोट्रुए दिफ्लेक्ट कर देता उसके बाद क्या हूँ चुब टूर выпाद है ऐसमें क्या व्यादा कोया niti यह magnetic field change हो रहा है, magnetic field जब शुरुवात में change होना था हो गया, अब उसके बाद से तो magnetic field change हो नहीं रहा, तो needle भी deflect कर नहीं रहा, जब तुमने switch को बंद किया, तो फिर dact 5 से वह 0 नहीं आ जाता, 5 से 4, फिर 3, फिर 2, ऐसे करके वह 0 तक आता है, तो उस case में magnetic field जो है वह change किया, और उस समय जब वह change है तब भी needle ने deflect किया, ठीक है, तो 5 Ampere के वैसे मैं यहां पर current बोल रहा था, मैं 5 Ampere का current होता है, current का हम लोग Ampere में नापते हैं, ठीक है, तो वह जब उपर से, सबसे उपर high उसका volume होगा, जो high उसका current होगा, highest level का current, उससे वह नीचे तक 0 तक आपको एक और चीज आगे मिलेगी पढ़ने को, वह है कि जो current, आई जिससे है का हम लोग current को represent करते हैं, यह proportional होता है, जिसको कि आप लोग represent करते हो B से, ठीक है, अभी के लिए इस magnetic field को आप लोग समझो कि M से आप इसको represent करते हो, ठीक है, M से ही, क्योंकि अभी हम छोटे classes म हैं, शो अभी इसको समझेंगे के M से ही represent करते है, सो जो current होता है, current जो होता है, वो proportional होता है, magnetic field के, अपको यह बाद में पता चलेगा कि, जितना ही आप current को ब近दो होगे ठीक है जितना ही पोटेंशल डिंट बागो जितना ही अपड करिंट बार दो गे उतना ही हिए उतना ही आपका मैग्नेटिक फिल्ड बढ जाएगा ठीक है 한 dzięki तो उपीड है आपको समझ में होगा कि हम लोग कैसे बीना बैट्चरी के कानि करेंट दे सकते हैं कैसे बीना बैटरी की करेंट देंगे तो मैगनेटिक फिल्ट को चेंज होना पड़ेगा अगर आपको लगा कि कुछ भी आपको इंफॉर्मेटिव इस वीडियो से मिलाओ सो प्लीज सब्सक्राइब किजिए मिलते के लिए तो तक लिए जैन्द